Shamli में पुलिस ने मुठभेड़ के बाद पच्चीस हजार के इनामी बदमाश को गिरफ्तार कर लिया है। आपको बता दें कि मुखबिर की सूचना पर पुलिस ने बदमाशों की घेराबंदी की, जिसके बाद पुलिस और बदमाशों में कई राउंड फायरिंग हुई, जिसमें एक बदमाश गोली लगने से घायल हो गया, जबकि दो बदमाश मौके से फरार हो गए। वहीं पुलिस ने घायल बदमाश को अस्पताल में भर्ती करवाया, जहां घायल का इलाज चल रहा है।
एक थाना भवन में पुलिस मुठभेड़ हुई है जिसमें मासूक अली सन ऑफ शमशेर हिंड के पैर में गोली लगी है और पुलिस मुठभेड़ में जो है उसको गिरफ्तार किया है। दो साथी उसके फरार है। इस पर पच्चीस हजार रुपये का इनाम था और छह मुकदमों में वांछित था। दो हत्याओं में जो है अभी इसमें चल रहा था। पिछले दो साल से ये फरार था, जिसकी गिरफ्तारी हो गई है। दो साथी इसके भाग गए। अभी कॉम्बिंग चल रही है।
आपको बता दें कि गिरफ्तार बदमाश के खिलाफ लूट और हत्या के छह मामले दर्ज हैं, जिसकी पुलिस को काफी समय से तलाश थी। फिलहाल पुलिस ने गिरफ्तार आरोपी के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया है और फरार आरोपियों की तलाश की जा रही है। Shamli से सरफराज अली, Punjab Kesari टीवी।